तो आइसे सिजन 6 मैच नमबर 81 हो गया मुंबाई सिटी एपसी भर्षिस नौट इनाइडे रिपसी इस मैच पर मुंबाई सिटी एपसी ने एक गोल लगा कर जीता सिल किया दूसरी तरह नौट इनाइडे रिपसी ने एक भी गोल नहीं लगा पाया और मैच हार गया तो चलि कर रहा था फिल में मुझे तो समाझ नहीं आ रहा था मुंबाई सिटी एपसी अपना इंटेंशन पूरिदेगे से क्लियार कर दिया था कि ओ पहले गोल लगाएगा और हाफ टाइम खतम होने से पहले उन्होंने गोल लगा दिया दिया गो कर लो जीस तरह से मीट फिल में च से जबर्दस किया दूसरी तरह से चांस तो क्रियेट हो लेकिन भूना नहीं पाया उतना ज्यादा में एफेक्टिव चांस नहीं कहूंगा कि नौस ने रिप्सी का प्लान नजड़ ही नहीं आ रहा था इस मैच पे बहुत ही डिसेपॉइंटिंग मैच था नौस करने वाला है इस टीम में उनको सैक कर देना चाहिए चलिए देख थी कि आग इसके बार में क्या सोचा जाता है लेकिन मुंबज इपसी के लिए बहुत ही बड़ा प्लास पॉइंट हो गया इस मैच पे उन्होंने तीन पॉइंट हासिल करके टॉप फोर में अपना जगा सा मैच होगा समसारे साथ बजे से के बलाएंट जोलाल नहरु स्टेडियम पर आप अगर इस मैच को ऑन-लाइन देखना चाहते हो तो आपको होड़ स्टर्ड पर देखना पड़ेगा टीवी में अगर देखना चाहते हो तापको फोलो करना पड़ेगा स्टाड सपोस तो चलिए देखते ही कि क्या होता है इस साउथ इंडियन डर्बी में कौन जीतेगा कौन हड़ेगा वो तह हमें खेल के बाद ही पता चलेगा नेक्स टकर बात किया जैंके क्यों है तो टोटल 13 मैच हो है दोनों के भी तीन पर जीताशिय पांच पर जीताश्य लाहे जिए इस सबाइस लिए बहुत कि बढ़ा खराब नीज मुज एए है कि उनका हेट कोच इस मैच पर मौझिद नहीं रहेगा उनको स्टैंड में बैठना पड़ेगा सास्पर चलते उसके साथ साथ दो एहम सेंटर बैक खिलाडी डोबर अब और निंग दोनों ही बहार रहने वाला इस मैच पे सस्पेंड के चलते ही तो एक बहुत ही बड़ा खराब और बैड नियूज है क्योंकि दो एहम खिलाडी साथ साथ हेट कोच नहीं रहेगा फिल में तो उनके लिए मुश्किल हो सकता है इस मैच पे अगर सेंटर बैक खिलाडी इस मैच पे मौजूत नहीं है तो हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि जू कि दूसरी तरफ चेनाएन इसी का अटक भी बहुत ही खतरनाख है तो डिफेंसिव साइड में बहुत ही प्रसाड हैगा के लवेस्टर एपसी के दूसरी तरफ अगर के अटक की बात किया जाए तो यहाँ पर उगवेचे और मेसी वावली के इलाबा कोई जादा चांस हमें नहीं दिख रहा है और भी ज्यादा खिलाडी है लेकिन ओभी चांस भुना नहीं पाता है राफाल में इसी वावली और उगवेचे ही चांस भुना पाता है अच्छी तरिके से लेकिन हम उम्मीद करते हैं के पूरा टीम एफट हमें इस मैक पे देखने को मिलेगा के लवे किने जयास भलकिस उसके बाद एक रिफल लड़ो लाली जोला चंग टेया अंद्रिश चिंबरी सभी खिलाडी एकदम उभर के आढ़ हाई और जब और दस एटक दिख रहा है चैनाइन एफसी के तराफ से तो उनके लिए बहुत बड़ा प्लास पॉइंट है को बहुत पर चैनाइन एफसी जीत हासिर कर लेता है तो उनके लिए एकदम सोने पर सुहगा हो जाएगा चैनाइन एफसी के साथ ओडिसा एफसी उसके बाद मुंबाशिटी एफसी टाव फोड के लिए अभी भी फाइट चला रहा है लूसियान गोरन का जो कमपनी है ओभी बहुत पर चैनाइन एफसी के लिए तो एक अच्छा मुकाबला हम लोग उम्मीद कर सकते है इस साथ इंडियान डर्वी से दोनों के बीच एक अच्छा और घमा सन टक्कर का मुकाबला हमें देखने को मिलेगा अब लोग क्या सोच रहे तो इस मैच के बारे में कमेंट करके जरू बता दीजिए आप चले हम दोनों टी मोका प्लेंगल में प्रिक्ट कर लेते हैं तो पहले अगर बात किया जाए हम टीम में की केड़वेस्टर एपसी की तो इनके प्लेंगल में में फॉर्मेस चर्ण हैगा फोर्ट तू थी वान गोल के पार में रहेगा रहेगा राइट किय przed आप रहेगा पर होगा राकिब, सेंटर बैग पर हैगा हकुक के साथ जूइ वाललून, लेप बैट बैग पर हेगा जैसल, सेंटर इम देम सी मिट फिल पर हैगा हीवागा सेहए हम पार में सेट कराएं nah तो फोर्मेशन इस माच के लिए में सेट कर रहा हूं 4-2-3-1 गोल के पार में रहेगा विसल काईत राइट बैक पर होगा रेंथली सेंटर बैक पर गवायन के साथ एली चाबिया और लेप्ट बैक पर हेगा लालीन जुआला सेंटर डिमिसी मीट फिल पर हेगा थापा के साथ भैंस पल सेंटर अटागे मीट फि कीजिए और नेक्स्ट अगर बात किया जाएं विनिंग चांसे इसके बारे में तो मैं साइध रो हो सकता है लेकिन मैं पिडिक्ट कर रहा हूं कि चैन्नाइन फसी इस मैच को जीत लेगा उनके पास ज्यादा खतरना का टाकिंग साइड मौजू थे अगर गोल लागा पाता सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करने को बारे में को सब्सक्राइब कर दिए तैक आपको फटाफार नोटिफिक से मिल जाए जब यह मैं फिट अब्लोड करूं झाल